अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं najam sethi show. मैं हूं सैयदा आयशा नाज़, मेरे साथ मौजूद हैं najam sethi साहब।
अस्सलाम वालेकुम।
इतने मसाइल, मसाइल के इतने अंबार के समझ नहीं आ रही कि क्या बनेगा इस हुकूमत का और ये मसाइल कैसे हल करेगी। तो ऐसे में अचानक एक हल हमें सुझाई दिया, असल में सुझाई दिया वो पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब को और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने भी उसका इजहार कर दिया, और वो है कि जी सबको मिलकर बैठना चाहिए, ग्रैंड डायलॉग करना चाहिए। अब ये ग्रैंड डायलॉग किस नेचर का होगा? माजी में भी हमने देखा रज़ा रब्बानी साहब ने सबसे पहले ये कहा कि इदारों के दरमियान डायलॉग होना चाहिए। इसके मुखालिफ में ये दलील दी जाती है कि ग्रैंड डायलॉग या इदारों के दरमियान डायलॉग की क्या ज़रूरत है, उन्नीस सौ तिहत्तर का आइन मौजूद है, आप उससे रुजू कर लें, उसके मुताबिक चलें तो प्रॉब्लम ही नहीं है, किसी डायलॉग की ज़रूरत नहीं रहती। सेठी साहब, जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने अपने इंटरव्यू में कहा कि हम इसमें सारे स्टेक होल्डर्स को बुलाएंगे, अदलिया भी होगी और फ़ौज भी होगी, क्योंकि फ़ौज हुक्मरान भी रही है, सियासत में उसका किरदार भी रहा है, तो सब बैठेंगे एक जगह पर। ये कैसे मुमकिन होगा? और वसीउल बुनियाद डायलॉग और इदारों के दरमियान डायलॉग में क्या डिफरेंस है? ये होता भी आपको नज़र आ रहा है कि नहीं?
देखिए, ये ग्रैंड डायलॉग का इशू जो है ना, ये इसके एक तारीख़ी जायज़ा भी लेना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि जो भी हुकूमत यहाँ आई है, या शुरू करते हैं जुनेजो साहब की हुकूमत से, सियासी पॉलिटिकल सिविल हुकूमत ज़ियाउल हक के ज़माने में <clears throat> Junejo साहब के भी मसले रहे इस्टेब्लिशमेंट के साथ, हालांकि उनको जनरल ज़िया ने चुना, उनको लेके आए, वो बिल्कुल बरखुरदार थे, मगर फिर भी मसले बनाए बन गए।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म हम्म
जब भी कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई राय इख्तलाफ होती तो फिर उस वक्त मसले बनते हैं।
हम्म हम्म
इसके बाद <clears throat> मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमतें नब्बे की दिहाई में आई, दोनों के मसाइल रहे इस्टेब्लिशमेंट के साथ। उसके बाद <clears throat> खैर उसके बाद तो इस्टेब्लिशमेंट डायरेक्ट आ गई, मुशर्रफ साहब खुद आ गए।
जी। हम्म
फिर जब जरदारी साहब की हुकूमत आई तो दो हज़ार सात आठ में आठ में वो भी पाँच साल काफ़ी मसाइल रहे, मसले रहे।
हम्म जी। हम्म
फिर नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई तो फिर मसले रहे। अब imran khan साहब की हुकूमत, जो कि सोचते थे कि किसी सूरत में ये हो ही नहीं सकता, because ये तो खुल के बात बाहर आ गई थी, one page one page one page.
ji.
और आज आप देखिए imran khan साहब के तल्लुकात उसी इस्टेब्लिशमेंट उन्हीं जर्नैलों के साथ कितने एक ख़राब हो चुके हैं और कितनी लड़ाई झगड़े चल रहे हैं।
हम्म
तो एक ये कि जी जब ये बात की जाती है ना कि हर इदारा अपने दायरे में रहे, तो उसका इशारा यही होता है।
हम्म
अफसोस इस बात का कि ये उस वक्त ये बात की जाती है जब किसी सियासत सियासी प्राइम मिनिस्टर के मामलात ख़राब होने शुरू हो जाएं एस्टैब्लिशमेंट के साथ। उससे पहले वो एस्टैब्लिशमेंट का सहारा लेके आते हैं, वादे करते हैं, फिर आके लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं।
अच्छा। हम्म आंखें दिखाना शुरू कर देते हैं। <laughs>
वो एस्टैब्लिशमेंट ही कहती है आंखें दिखा रहे हैं, वो कहते हैं हमने कोई आंख वाँख नहीं दिखाई, हम सिर्फ जो हमारी हक बनता है उसके अंदर जो हम कोई फैसले करना चाहते हैं, क्योंकि हमने अवाम के पास जाना है, हमने उनको ये जवाब देना है, तो प्लीज़ मेहरबानी करें हमें कर लेने दें जो हम करते हैं।
अच्छा, हुदूद हैं बता रहे हैं। हम्म जाहिर है।
और वो करप्शन की बात नहीं, वो पॉलिसी डिसीजंस है। मियाँ साहब फॉर एग्जांपल मैं आपको देता हूँ ताकि ये एक एक पर्सपेक्टिव हो जाए इसके अंदर, कि जब जुनेजो साहब के साथ क्या झगड़ा हुआ, जुनेजो साहब ने सारी बात मानी ज़ियाउल हक साहब की, मगर फिर जिनीवा अकॉर्ड्स जाके साइन कर दिए, जिसके ज़रिए सोवियत यूनियन जो था उसको इजाज़त मिल गई अंडर कि वो अफ़गानिस्तान से तरीके से पुरअमन तरीके से निकल जाए वहाँ से।
जी जी। हम्म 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 हम्म
वहाँ उस वक्त ज़ियाउल हक का ये मौक़िफ़ था कि नहीं, इनको हमने फंसाया हुआ नहीं जाने देना, मगर दुनिया ये चाह रही थी कि रूस को एक रास्ता दिया जाए निकलने का।
हम्म हम्म,
और जुनेजो साहब ने जाके यूनाइटेड नेशंस में कह दिया कि हम सपोर्ट कर रहे हैं विड्रॉल ऑफ सोवियत फोर्सेस।
अच्छा।
एक ज़ियाउल हक साहब को ये बात पसंद नहीं आई कि तू होना कौन है, हम हाँ जब हम हैं तो क्या गम है, और रूस के साथ मुजाहिदीन की जंग करा रहे हैं, हमें तो कोई नुकसान नहीं, फ़ायदा ही फ़ायदा, पैसे भी आ रहे हैं, हथियार भी आ रहे हैं, तुमने क्या जाके ये कर दिया, सोवियत यूनियन को सेफ पैसेज दे दी।
जी जी।
लड़ाई यहाँ से हुई। उसके बाद <coughs> झगड़ा चल रहा था तो ओजड़ी कैंप हो गया। <clears throat> एक इस्लामाबाद पिंडी के दरमियान में एक जगह ओजड़ी, वहाँ एक एम्यूनेशन डंप था, वो ब्लो अप हो गया।
हम्म हम्म
जब वो ब्लो अप हुआ तो उसमें पता ये चला कि वहाँ <clears throat> बहुत से हथियार रखे गए थे और एम्यूनेशन रखी गई थी जो कि चैनल हो रही थी from C I A and Saudi Arabia से वो वहाँ हथियार आते थे, और स्पेशली सी आई ए से, और वो आगे I S I जो थी वो उनको चैनल करती थी और उसके लिए फिर लेन देन होती थी।
मुजाहिदीन को जाते थे। हम्म हम्म हम्म
ठीक ठाक लोगों ने वहाँ, कुछ जर्नैलों ने ठीक ठाक पैसे बनाए उस वक्त,
जी जी। इस पे आप बाकायदा प्रोग्राम में आप बता चुके हैं तफसील में ओजड़ी कैंप।
हमने, मैं कह चुका हूँ। तो अब बात यह है कि तो ये जुनेजो साहब के साथ ये हुआ, उसकी छुट्टी करा दी ज़ियाउल हक ने।
हाँ, रिपोर्ट वो देके गए थे और वापसी पे उनके साथ ही हो गए।
वो उसने कहा जी ये रिपोर्ट हमने शाया करनी है, उसने कहा जी कोई रिपोर्ट नहीं शाया होनी, तुम होते कौन हो ओजड़ी कैंप को इन्वेस्टिगेट करने वाले, क्योंकि शक ये था कि शायद हमारे लोगों ने करवा दिया, हथियार ख़रीद के बेच दिए हुए थे, अमेरिका को भी बताया था कि हमने कर दिया है, अमेरिका अफगानिस्तान से बाहर जा रहा था, अमेरिका ने कहा हमारे हथियार वापस करें, इन्होंने बेच बूच के हज़म कर लिए थे, ना देना नहीं चाहते थे, इन्होंने वहाँ ठाठू करा दी, ये इल्ज़ाम था।
<laughs> जी हाँ, ठीक है। हम्म हम्म हम्म
तो मसले बन गए।
ठीक है।
मोहतरमा आई जब नाइन्टी एट में,
हम्म
एटी एट में, तो आशा ये ज़रा ज़रूरी है ये तारीख़ का मैं आपको बताऊँ, हवाला देना, ताकि आगे अब आपको बताऊँ मसले क्या आने वाले हैं।
जी, अट्ठासी में हादसे के बाद हवाला देना। जी। हम्म हम्म
तो उस वक़्त मोहतरमा के सबसे पहले उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम हिंदुस्तान के साथ तजारत शुरू करेंगे और अमन की बात करेंगे। तो उस वक़्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी उन्होंने कहा यार ये किस तरह हो सकता है, दुश्मन है वो तो कभी भी नहीं मानेगा हमको, वो तस्लीम नहीं करेगा, तो हम ये तो इसका ये मतलब है कि तजारत शुरू करेंगे, अमन की बातें करेंगे, कश्मीर को हल नहीं करेंगे, तो ये तो बिल्कुल गद्दारी है और ये हम नहीं एक्सेप्ट करते।
हम्म
तो मोहतरमा के ऊपर इल्ज़ाम लग गया कि ये तो इंडियन एजेंट है। एतज़ाज़ अहसन साहब के ऊपर ये भी इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने उस वक्त कुछ इल्ज़ाम पाकिस्तान पे ये था कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं वो खालिस्तान के लोगों को यहाँ पनाह भी दे रही हैं और ट्रेनिंग भी दे रही हैं।
जी।
तो उसके तो इंडिया ने ये मांगा था पाकिस्तान से कि हमें लिस्ट दें उन लोगों की जिन लोगों को आपने ट्रेन किया है।
हम्म हम्म
तो ये चौधरी एतज़ाज़ अहसन उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर थे, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा मीडिया के अंदर वाया यूजुअल सोर्सेज कि जी ये जो है इन्होंने लिस्टें दे दी हैं राजीव गांधी को, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी, मगर इल्ज़ाम लगा और वो इल्ज़ाम लग गया मोहतरमा के ऊपर कि ये तो इंडियन एजेंट है, ये तो ये तो एंटी पाकिस्तान है, ये सिक्योरिटी रिस्क है।
अच्छा। हम्म हम्म
फिर उसके बाद पूरा ये मुहिम शरीर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ये वो कर कर के तो एक दफ़ा फेल हुआ, मगर नाइन्टी में वो गुलाम इसहाक साहब को कह के छुट्टी करा दी मोहतरमा की।
हम्म हम्म
तो ये मोहतरमा के साथ भी एक क्या इशू था कि भाई हम अमन चाहते हैं।
ठीक है।
अच्छा, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मुशर्रफ ने भी फिर अमन की बात की थी।
हम्म अमन की आशा।
हाँ, तो अच्छा, तो ये मोहतरमा, फिर नवाज शरीफ साहब आए। नवाज शरीफ साहब ने अपनी दूसरी टर्म में जब वो नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन में आए हैं तो उस वक्त उन्होंने भी वाजपेयी साहब के साथ, आपको पता है आपको बस डिप्लोमेसी की, बस डिप्लोमेसी के बाद लाहौर बुलाया, यहाँ लाहौर रेजोल्यूशन साइन हुए जी, उस जिसके अंदर यही था कि कश्मीर का मसला होता रहेगा मगर उससे पहले हम हम अमन की बात कर लें और तजारत करें और पीस करें।
जी। हम्म हम्म जी।
Because Nawaz Sharif साहब का ये ख्याल था आयशा कि जो अमन से जो फ़ायदा होगा पाकिस्तान का और हमारी अवाम का, वो हम नुकसान नहीं उठा सकते, अब हमें करना चाहिए।
हम्म हम्म
और कश्मीर का मसला होता रहेगा, वो हम उठाते रहेंगे जहाँ जहाँ हमारी हक बनता है, मॉरली पॉलिटिकली डिप्लोमेटिकली हम करेंगे, मगर ये जो है ना कि जिहाद वाद बंद की जाए, इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान ही हुआ है।
ठीक है। हम्म हम्म
और कश्मीरी जो है उनके ऊपर, बेचारों के ऊपर और भी तशद्दुद हो रहा है, और ये कामयाब आप नहीं कर सकेंगे इसको कि आप सेपरेट करवा लें मिलिट्री एक्शन के साथ या जिहाद के साथ।
जी।
तो उनको फिर सिक्योरिटी रिस्क बना के निकाल दिया गया।
जी।
यही था ना रिजेक्टेड, वही सारी बात क्या थी वो रिजेक्टेड वाली, वो ये डॉन लीक्स यही थी ना कि खान नवाज शरीफ साहब ने एक सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग के अंदर, जहाँ डी जी ऐसे उस वक्त के जनरल रिजवान बैठे हुए थे, उनसे कहा कि यार है बंद करो उन ते की करते पे हो, because इन्होंने फिर यहाँ से इल्ज़ाम ये था कि यहाँ से कुछ लोग गए हैं, पठानकोट गए हैं, इधर गए हैं, उधर गए हैं, मसला बन गया था, याद है आपको?
ऐसा ही है। हम्म हम्म जी। हम्म हम्म दो हज़ार तेरह के बाद ही हुआ था। जी। जी बिल्कुल याद है।
तो वो नवाज शरीफ साहब को सिक्योरिटी रिस्क बना के दे कर दी। उससे पहले नवाज शरीफ साहब जब चले गए नरेंद्र मोदी की इनॉग्रेशन पे, तो उनको रोकने की कोशिश की गई।
हम्म ये दो हज़ार तेरह के बाद के वाक़यात हैं।
अच्छा क्या वो तो खैर वो उनका अपना था ना, तो वो तो
लेकिन परवेज़ मुशर्रफ साहब को आपने हज़फ़ कर दिया ना, हालांकि उन्होंने कश्मीर पे फार्मूला दिया था, लेकिन वो
अच्छा। अब मैं कह रहा हूँ कि वो जब कारगिल, और जब नवाज शरीफ साहब ने कारगिल के ऊपर एतराज़ किया तो मुशर्रफ साहब ने खुफिया तौर पे कारगिल कर दिया।
जी। हम्म
फिर नवाज शरीफ साहब ने जाके वहाँ वाशिंगटन में अपनी बेइज्जती करवाई और जो लोग हमारे फंसे हुए थे उनको वहाँ से कोशिश की कि वो निकल आएँ ताकि इंडिया और बड़ा हमला ना कर दे, और बचाया मुशर्रफ साहब को।
हम्म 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 जी
और उसके बाद फिर मुशर्रफ साहब ने इनको निकाल दिया, और उसके बाद जब निकाल दिया तो मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर कर लिया जब, तो उसके बाद क्या किया, पहले आगरा में गए दो नाइन्टी वन में मेरा ख्याल या नाइन्टी टू में, ये टू थाउजेंड वन वन में, और ये कहा कि नहीं, हम जब तक कश्मीर का मसला नहीं हल होगा हम नहीं करेंगे कोई बात।
जी। हम्म हम्म नहीं, दो जी।
उसके दो साल बाद जाके वाजपेयी साहब के साथ एक सार्क कॉन्फ्रेंस में जाके हाथ मिला लिया और, और शुरू कर दिया ये डिप्लोमेसी ऑन कश्मीर, जिसका जो फाइनल नतीजा यही था, वो जो सारी डिप्लोमेसी बैक चैनल चल रही थी, कश्मीर सोल्यूशन क्या थी कि अमन अमान की बात करें, कश्मीर कश्मीर पचास साल के बाद बात करेंगे।
फोर पॉइंट फार्मूला दे दिया ना जी, उस पर कर लेंगे, किया वही।
अभी आप हाँ वही जो नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं।
हम्म जी
तो बात यह है कि छोटी छोटी जो पॉलिसी इश्यूज हैं उसके ऊपर झगड़े होते हैं।
ठीक है।
सिविलियंस ने कभी इनके बजट्स कम करने की बात नहीं की, सिविलियंस ने कभी किसी स्टेज पे भी किसी एक जर्नैल के ख़िलाफ़ कोई कार कार्रवाई करने की बात नहीं की, कुछ नहीं, कभी इंटरफेयर नहीं किया।
हाँ।
मगर जब ये इश्यूज आ जाते हैं जिसके ऊपर उनको इलेक्शन में वोट मिलते हैं या उनकी एक पॉलिसी स्टेटमेंट होता है, जहाँ भी वो इस्टेब्लिशमेंट समझती है कि यार नहीं, या किसी एक एक ग्रुप के ख़िलाफ़ है बात या नहीं।
हम्म हम्म
अब ये एक और भी इशू बना नवाज शरीफ साहब के साथ, जनरल रहील शरीफ के ज़माने की ये बात है, आ, आ, वो ये कि जी सिपेक जो है, तो उस वक्त पैसे आ रहे थे, कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे थे, तो यहाँ से तजवीज़ गई इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि सिपेक जो है वो उसके अंदर एक एक बनाई जाए, अलग एक अथॉरिटी बनाई जाए, उसके अंदर एक लेफ्टिनेंट जनरल को उसके ऊपर बैठाया जाए।
जी। हम्म अथॉरिटी, अच्छा।
और नवाज शरीफ साहब ने कहा नहीं, ये तो हम अंडर प्लानिंग डिवीजन अहसन इकबाल जो है ये तो हमारा ये इकोनॉमिक प्रोजेक्ट्स हैं, इसमें आपका क्या इसमें रोल है।
जी जी।
तो वो कह रहे थे नहीं ये स्ट्रेटेजिक इश्यूज हैं तो हमें इसमें बैठाना चाहिए।
हम्म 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 जी जी।
उसके ऊपर भी झगड़ा हुआ। और जैसे ही नवाज शरीफ साहब की छुट्टी हुई तो आपने देखा फिर कि जैसे imran khan आया तो वो अथॉरिटी में जनरल आसिम आसिम जावेद बाजवा को वहाँ बैठा दिया और सिपेक बंद हो गया।
हम्म उस अथॉरिटी में जी आसिम सलीम बाजवा साहब आ गए जी। हम्म
उसकी वजह से फिर सिपेक बंद हो गया कि चाइनीज़ ने ये कहा कि ये क्या हो रहा है, हमने तो सिविलियंस के साथ बात की थी, कॉन्ट्रैक्ट्स किए थे, ये किया था, वो किया था, तो तो वो सारी सिपेक अथॉरिटी फारग हो गई।
हम्म जी जी।
तो अब तो मैं ये कह रहा हूँ कि इश्यूज़ ये बनते हैं इनके।
हम्म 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 जी जी।
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ एक कि जब डार साहब थे फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब, तो तुम्हें पता है हर साल टेन एक दस एक फ़ीसद इजाफा होता है डिफेंस बजट में, कोई उसके ऊपर डिबेट नहीं होती, कोई कुछ नहीं होता। आज तक किसी हुकूमत ने इंक्लूडिंग नवाज शरीफ हुकूमत कभी ये नहीं कहा कि डिफेंस बजट कम करें, क्योंकि हम समझते हैं कि डिफेंस बड़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए।
हम्म
कोई सियासतदान या सियासी जमात ये नहीं कहती, ना ही करने की कोशिश की है। वो दस ग्यारह परसेंट हर साल उनका बजट वो मांगते हैं, उनको वो मिल जाता है।
जी। हम्म हम्म
उसके बाद क्या होता है कि उसके दौरान बारह महीने के दौरान पैसों की और ज़रूरत पड़ जाती है, तो वो फिर और पैसे मांगते हैं, जो कि सप्लीमेंट्री बजट सितंबर दिसंबर में जो आते हैं वो फिर और पैसे दे दिए जाते हैं, क्योंकि ओवर रन्स हो जाते हैं, इनको पैसों की ज़रूरत और मिल जाती है, ज़रूरत पड़ जाती है, ठीक है, पड़ जाती है, गवर्नमेंट दे देती है।
हम्म हम्म जी।
फिर जब साल ख़त्म होता है तो उस वक्त पता चलता है कि आपने तो दस परसेंट पिछले बजट में अप्रूव किया था, मगर उसके बाद पाँच छः परसेंट और भी ले लिया है, देना पड़ गया क्योंकि मांगा था तो दे दिया।
हम्म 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 जैसे अभी अभी सिक्स परसेंट।
अभी आपने देखा वो छः परसेंट पिछले साल में जो दिया था उसके ऊपर सिक्स परसेंट ओवर रन हो गए, तो वो देने पड़ गए, वो दिए।
हम्म जी, सिक्स परसेंट जी। हाँ जी। हम्म हम्म
अच्छा, इसहाक डार के ज़माने में क्या हुआ कि एक सप्लीमेंट्री बजट मांगा, वो डार साहब ने दे दिया, क्योंकि एज I said कोई गवर्नमेंट ना नहीं कर सकती। उसके बाद फिर आ गए कि कुछ और पैसे चाहिए, हमने कुछ चाइना के पैसे देने हैं, इतने मिलियन डॉलर्स हमने देने हैं, वो भी मेहरबानी करके दें।
अच्छा।
उस वक्त बड़े बुरे हालात थे, तो डार साहब ने थोड़े मिन मिन की <laughs> मिन मिन की कि नहीं देखे ना, ये है वो है फलाना।
हम्म
तो डार साहब के ख़िलाफ़ तो वो अच्छा है गल है। तो अब बात यह है कि जैसे ही खाकान अब्बासी साहब की हुकूमत आई तो उन्होंने सबसे amongst the first things they did was hello जी तुसी जड़े लेने ने लाओ साडी जान छोड़।
हम्म जी अच्छा, हाँ।
तो मैं ये आपसे कह रहा हूँ कि ये जो बात करते हैं ना कि जी ग्रैंड डायलॉग, ग्रैंड डायलॉग का इशू यही है कि हमसे बैठ के तय कर लिया जाए कि आपको क्या चाहिए, क्या हम देने हम दे देंगे आपको, और इन चीज़ों के अंदर आप मुदाखलत ना करें।
हम्म हम्म जी
हमारे साथ बैठ के आपकी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो है वो भी बैठ के डिस्कस कर लें।
अच्छा।
तो होता ये है कि आमतौर पे वो डिस्कस नहीं होती, उसे ब्रीफिंग दी जाती है कि जी ये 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 करना है।
हम्म हम्म
अगर आप उसके साथ इत्तेफाक नहीं करते तो फिर आप कहीं नहीं जा सकते।
जी।
तो कुछ prime ministers like Imran Khan ने अब जो कुछ किया और इससे पहले जो नवाज शरीफ साहब ने किया था कि उठ के चले गए, हालांकि जी एच क्यू का ये ये ये, ये एडवाइस थी कि आप इसकी इनाग्रेशन पे मत जाएं।
हम्म हम्म
फिर जब वो उन्होंने बोला, वो जब आ,
बुलाया पच्चीस दिसंबर को और उन्हें इन्फॉर्मेशन दिए बगैर, लाइक विदाउट वीज़ा, जो कि बाद में इल्ज़ाम भी लगाया जाता है।
तो तो ये भी चीज़ें भाई हमसे पूछा क्यों नहीं, हम ये सारा कुछ जानते हैं, ये हम इंडियंस इतने हैं, ये है वो है, आप क्यों ये कर रहे हैं?
जी।
तो वो सही भी है नहीं भी सही, वो अपना मौक़िफ़ है, वही हमें डील करने दो। वो कहते हैं जी हमने सत्तर साल से इनके साथ डील किया है, ये तो धोखेबाज है, इनको ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, ये तो दुश्मन है, इनको दोस्ती इनके साथ कैसे हो सकती है।
हाँ हाँ
वो एक बयानिया है। दूसरा बयानिया अब सिविलियंस का है, जो आता है वो यही कहता है कि यार अब कुछ तजारत को शुरू करो क्योंकि आवाम के लिए कुछ सस्ती चीज़ें आनी शुरू हों, हम इतनी महंगी चीज़ें अमरीका से लेते हैं, यूरोप से लेते हैं और चाइना से इतनी दूर से आती हैं, ये करीब से हमें मिल जाती हैं, दवाइयाँ आ सकती हैं, बहुत कुछ आ सकता है वहाँ से, जिसके साथ पहले भी आता रहा है और अब तो ये इस किस्म की इश्यूज चलते रहते हैं।
जी। हम्म ठीक है, आपने जैसे हम्म
तो अब वो कह रहे हैं ग्रैंड डायलॉग। अब ग्रैंड डायलॉग में वो इसलिए इंक्लूड करना चाह रहे हैं फ़ौज के लीडर्स को
जी, फौज को और अदलिया को।
कि जहाँ, और अदलिया को भी।
हाँ।
अच्छा, अदलिया का जो इशू है ना, ये नया नई बात है, ये अब की इशू में ये अदलिया, क्योंकि हो ये रहा है, लगता है ऐसे है सियासतदानों को कि अब एक इकट्ठ हो गया है अदलिया का और इस्टेब्लिशमेंट का, और अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल सेम ट्रैक पे चलते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, प्रॉप अप करते हैं, ये एक उनके जहन में ये बात।
हम्म हम्म
तो कहा जी चलो फिर बुला लिया जाए, सारे बैठ जाने, क्योंकि अब कोई जो चीज़ इस्टेब्लिशमेंट डायरेक्ट नहीं करना चाहती वो अदलिया से करवा लेती है, और तो अदलिया भी इशारे देखते रहते हैं क्या है मूड क्या है वहाँ और ये वो, तो ये इल्ज़ाम है।
हम्म हम्म <laughs> ठीक है।
तो मेरा ख्याल है ये इस तरह से ये आया है। और अब क्योंकि imran khan साहब ने एक नया ड्रामा शुरू कर दिया, उन्होंने यही कि पहले इस्टेब्लिशमेंट को ये कह रहे हैं कि हम उनका साथ दें, जब वो न्यूट्रल हो रहे हैं तो अब अदलिया को कह रहे हैं हमारा साथ दें।
क्या? जी।
तो अब ये ये जो प्रपोजल है ना वो यही है कि ये मुल्क की क्राइसिस है, अब अब हमने सब देख लिया, आपने अपने घोड़े दौड़ा लिए, वो भी आपके खिलाफ बगावत कर गए।
ठीक है। हम्म दौड़ा दिए जी।
आपके मौक़िफ़ में बहुत सी चीज़ें हैं जो जायज़ हैं, हमारे मौक़िफ़ में भी कुछ चीज़ें हैं जो जायज़ हैं।
हम्म हम्म जी।
तो ये जो दायरे वाली बात है ना, तो आइए फिर बैठ जाते हैं एक दायरे और डिफाइन कर लेते हैं कि कैसे आप आपस में हमारे तल्लुकात होंगे या नहीं होंगे और क्या होगा और क्या नहीं होगा।
हम्म
तो इसलिए ये प्रपोज़ल आ रही है।
ठीक है,
और एक ज़माने में इस प्रपोज़ल को नेशनल डिफेंस कॉलेज के अंदर से भी आवाज़ें आ रही थी एक ज़माने में कि एक नेशनल सिक्योरिटी कोड कमेटी बना ले जो कि अबव पार्लियामेंट, अबव कैबिनेट हो, जिसके अंदर प्रेसिडेंट भी हों, प्राइम मिनिस्टर भी हों, चारों सर्विस चीफ्स हों, chairman joint chiefs of staff हो।
राइट,
और उस प्रपोजल के अंदर ये भी था कि चारों हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो भी वहाँ बैठे, और फाइनेंस मिनिस्टर भी हो, इंटीरियर मिनिस्टर्स भी हों, चीफ मिनिस्टर्स भी हों, ताकि जो नेशनल कंसेंसस आपने बनाना है कि जी ऑपोजिशन को मिलनी चाहिए इजाज़त अपनी अपोजिशन करने की इश्यूज़ के ऊपर, और हमें इजाज़त मिलनी चाहिए कि हम गवर्नमेंट के जो मैंडेट है या जो मैनिफेस्टो है उसके मुताबिक हम अपना काम करें, और जो नेशनल सिक्योरिटी है वो डिफ़ाइन कर ली जाए और वो आप उसको हैंडल करें, और जो इंसाफ देना है और वो कैसे देना है ताकि आप आइन को इंटरप्रेट करें मगर आइन बनाने की कोशिश ना करें, वो हमारा पार्लियामेंट का हक है, वो ना करें आप।
अच्छा, हम्म ओके ओके, हम्म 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 जी, हम्म हम्म ना करें, उसे मोड़े तोड़े नहीं जी। हाँ हाँ,
और ये भी जो रूल है, अब आर्मी के अंदर तो सीनियरिटी का रूल नहीं है, जिसको प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट करता है वो ही I S I chief बनता है, ज़रूरी नहीं है कि वो सीनियर हो।
हम्म
इसी तरीके के साथ जो चीफ बनता है ज़रूरी नहीं है वो सीनियर हो, मगर जजेस ने अपने लिए ये सीनियरिटी प्रिंसिपल कर लिया है। तो ये भी इशू डिस्कस और डिबेट करने वाला है कि I S I chief तो ठीक है, वो तो आप कर सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि सीनियर बंदा हो, वो इंटेलिजेंस की है, उसके लिए एक्सपर्टीज़ चाहिए, मगर जब आप कोर कमांडर बन जाते हैं तो उस वक्त each one of you is capable of being और eligible to be army chief.
जी,
तो वहाँ भी कोई सीनियरिटी की बात कर लेता कि ये जो है ना हैंड पिक करना, और फिर वो जो जिसको आप चुनते हैं वो कहता है मैं तो इसका आदमी नहीं हूँ, मैं तो फौज का आदमी हूँ, वो उल्टा आपके खिलाफ हो जाता है अपनी आज़ादी दिखाने के लिए, और आप नाराज़ हो जाते हैं, आप कहते हैं हमने इनको हैंड पिक किया, देखो यार ਅੱਖਾਂ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ तो नहीं चुन के ले आए आठवें नंबर तो, तो चौथे नंबर।
राइट, हम्म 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 ठीक है, ठीक है,
तो ये सारे डिबेट्स ख़त्म हो।
हाँ हाँ,
तो बहुत सी इस किस्म की डिबेट्स हैं जो आप इस मुल्क में ज़रूरी हो गया है कि आप बैठ के सारे स्टेक होल्डर्स, क्योंकि पहले तो यही था ना कि स्टेक होल्डर तो पार्लियामेंट है, सेनेट है, नेशनल असेंबली है, प्रोविंशियल असेंबलीज है, चीफ मिनिस्टर्स हैं, ये elections हैं, अवाम है।
हम्म ज़ाहिर है ये पॉलिटिकल सिस्टम है ना, लेकिन जब इन्वॉल्वमेंट दीगर स्टेक होल्डर्स की भी है तो फिर सबको बिठाना पड़ेगा, नहीं कर सकते।
हाँ, तो आप इस तरीके से आती है कि आप रेजिस्ट नहीं कर सकते, तो फिर वो कह रहे चलो आ जाओ बैठ जाओ, फिर कल गल कर लेना, इसी तस्लीम कर लेते हैं आपको कि you are also stake holder.
हाँ हाँ, ठीक है, ओके ओके, हम्म जी,
तो ये इसके पीछे ये है क्योंकि आजकल जो सिचुएशन है, ये पहली दफ़ा ऐसी सिचुएशन है कि एक नेशनल क्राइसिस आ गई है जिसको नून लीग ने आ, पकड़ लिया कि हम इसको निभाते हैं।
हम्म
क्राइसिस क्रिएट किया imran khan ने और एस्टेब्लिशमेंट ने, इस्टेब्लिशमेंट उसको रेजिस्ट नहीं कर सकी, वो गड़बड़ करता रहा, ये उसको समझाते रहे, वो सुन सुन बात नहीं सुनी, यहाँ तक आ गया कि इनको न्यूट्रल होना पड़ा।
हाँ हाँ जी
अब खान साहब को अपोजिशन ने मिलकर निकाल दिया।
हम्म हम्म
अब सिचुएशन ये है, वो कहते हैं, वो फिर से वही लगा हुआ है कि जी जुडिशरी मेरा साथ दे और ये दे।
जी, लेकिन एतराज़ लग के दरख्वास्त तो आ गई ना वापस।
वो कहते हैं कि आ जाए और बैठ जाएं और सब कर लेते हैं, यहाँ तक कि हम इलेक्शन की बात भी करने के लिए तैयार हैं, कब होगी कैसे होगी।
ठीक है, हाँ हाँ
और ये जो इस वक्त इकोनॉमिक एजेंडा है और जो डिप्लोमेटिक एजेंडा है, इसमें तो इत्तेफाक कर ले, ये मुल्क के लिए।
लेकिन नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो नई आई थी, जिसकी हमें डिटेल्स नहीं पता, उसमें अब स्ट्रेटेजिक से इकोनॉमी की तरफ, इकोनॉमिक पॉलिसी की तरफ ध्यान था ना।
मगर खान साहब ने तो उल्टा कर दिया ना, खान साहब ने तो डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी ख़राब कर दिए, इकोनॉमी भी ख़राब कर दी, इसलिए अब ये ये बात आ रही है।
जी जी ठीक है, ओके हम्म हम्म
मगर जाते जाते ये मैं कह दूँ, इसकी कोई चांसेस नहीं है, और उसकी वजह सिर्फ यही है कि स्टे बाकी स्टेक होल्डर्स, एस्टैब्लिशमेंट के स्टेक होल्डर्स तो तैयार हो जाएंगे बैठने के लिए, वो तो काफ़ी अरसे से कह रहे हैं नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनाएं ओवर एंड अबव कैबिनेट, मगर ये जो है ना जुडिशरी नहीं बैठेगी, वो समझेगी कि ये हमारे ऊपर भी पाबंदियाँ लग जाएंगी।
हम्म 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 अच्छा,
एक चीफ जस्टिस शायद बैठ सकता है, मगर और कोई नहीं बैठेगा। आ, और
काजी फायज़ ईसा साहब की बात कर रहे हैं जिन्होंने ख़त लिख दिया। हम्म
नहीं नहीं काजी फायज़ ईसा साहब भी नहीं मानेंगे इस चीज़ को।
अच्छा,
ये चीज़ जो है ना कि जुडिशरी बैठे in the National Security Council, ये एक इमरजेंसी कोई ऐसी लगानी हो आपने, स्टेट ऑफ वॉर हो तो एक वॉर कैबिनेट बन जाए, उसके अंदर चीफ जस्टिस को भी बुला लिया जाए और बाकी भी आ जाए, वो अलग एक सिचुएशन है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन।
हाँ हाँ okay हम्म हम्म ठीक है ठीक है
नॉर्मल रूटीन में judiciary is a separate pillar, judiciary doesn't come under the government, army comes under the government.
hmm hmm okay okay हाँ यस, हाँ जी, ऐसा ही है, महकमा है दिफा का।
तो वो स्टेक होल्डर बन सकती है, जैसे इंटीरियर मिनिस्टर बन सकता है, चीफ भी बन सकता है, ठीक है ना, I S I भी बन सकती है, वो तो प्राइम मिनिस्टर ही अपॉइंट करता है।
हम्म हम्म ओके ठीक है
तो मगर अब जो बात हो रही है वो थोड़ी बड़ी बात हो रही है, क्योंकि इस वक्त जो है एक किस्म की वॉर इकोनॉमी की प्रॉब्लम बन गई है।
जी। हम्म हम्म
ये जो इकोनॉमी तबाह होने जा रही है, जिसका मुल्क फेल हो सकता है, स्टेट फेलियर हो सकता है, उसकी वजह से अब वो ये कह रहे हैं।
माशी इमरजेंसी, हाँ हाँ
तो ये this is why, but ये कामयाब नहीं होगी, उसकी दो वजूहात।
ठीक है। क्या
एक ये है कि एस्टैब्लिशमेंट के पास सारा पावर वैसे का वैसे ही है, और दूसरा imran khan कभी नहीं बैठेगा, वो तो कहता है मैं आप छोड़े, मैं तो shehbaz sharif के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ।
ठीक है वो, हाँ दूसरा Shehbaz sharif साहब को एक्सेप्ट ही नहीं करते, shehbaz sharif साहब को एक्सेप्ट नहीं करते।
तो, तो इसलिए ये एक अच्छा पॉलिटिकल समझे एक, एक स्लोगन है कि हम तो मुल्क के लिए सबके साथ बैठने के लिए तैयार हैं, हर बात करने के लिए तैयार हैं, यहाँ तक कि अगर घर जाने की ज़रूरत पड़े वो भी हम बैठने के लिए तैयार हैं, मगर imran khan साहब ये कभी नहीं मानेंगे।
हाँ ठीक है हम्म हम्म ओहो हो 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 ओके। <laughs> नारों की हद तक है ये बातें और इनको अमली जामा पहनाने के रास्ते में जो जो रुकावटें हैं सेठी साहब ने वो बयान की, कहाँ कहाँ कैलकुलेशंस की ज़रूरत है। लेकिन देखना ये कि अगर ये बहस की भी जा सकती है, मुमकिन भी है, तो उसका प्लेटफॉर्म क्या होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वसीउल बुनियाद डायलॉग में शिरकत से इनकार कर दिया, वो shehbaz sharif साहब को मानने को तैयार नहीं है। और सेठी साहब का ये कहना कि अभी भी सारा इख्तियार इस्टेब्लिशमेंट के पास ही है, उन्हें मज़ीद इख्तियार क्यों दिया गया, वो इख्तियार है क्या? ब्रेक के बाद आके इस पर बात करते हैं।
Welcome back. वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून की ये हुकूमत दरिया के दो किनारे हैं, कहीं एक दूसरे के साथ मिल नहीं सकते, बैठ नहीं सकते एक साथ। एक ऐसा पॉइंट आया जिस पे दोनों में इत्तेफाक राय दिखाई दिया सेठी साहब, वो तब जब वज़ीर आज़म shehbaz sharif साहब की जानिब से I S I को स्क्रीनिंग का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, जिस पर एतराज़ात की भरमार हो गई दोनों तरफ से। परवेज़ रशीद साहब ने ट्वीट किया, रज़ा रब्बानी साहब ने इसको नापसंद किया, उस पर फवाद चौधरी साहब ने अग्री किया। फवाद चौधरी साहब ने ये कहा कि सियासी इदारों और इदारों के नए किरदार पर बहस की ज़रूरत है, अगर इदारों ने अपना किरदार और बढ़ाना है तो फिर इसकी कीमत आपको अवामी एहतसाब की सूरत में चुकानी पड़ेगी। आ, इस पे राना सनाउल्लाह का कहना है कि ये पहले से इन प्लेस प्रैक्टिस थी, अब इसे कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। क्या ज़रूरत पेश आई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ देने की और उस प्रोटोकॉल को पीछे करने की जो पहले फॉलो किया गया?
देखिए, आप भूल गए हैं कि साकिब निसार साहब जब चीफ जस्टिस थे तो एक सुप्रीम कोर्ट ने नई किस्म की इंटरवेंशन करनी शुरू कर दी थी।
जी एग्जैक्टली।
वो क्या था कि जो भी प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेशंस करता था मुख्तलिफ़ इदारों में, और प्राइम मिनिस्टर के अंदर कोई साठ से ज़ायद इदारे हैं जो उनके अंदर आते हैं, जहाँ के नॉमि जहाँ वो नॉमिनेट करते हैं चेयरमैन या सेक्रेटरी या हेड या डायरेक्टर या जो भी है वो करते हैं, इंक्लूडिंग पी सी बी, वो भी प्राइम मिनिस्टर करता है इस पेट्रन।
हम्म डायरेक्टर, तैनातियाँ जो भी करते हैं वो। जी हम्म अच्छा।
तो हुआ ये कि चैलेंज होना शुरू हो गया। ये पी टी वी से ये शुरू हुआ कि, कि उन्होंने पी टी वी में एक मैनेजिंग डायरेक्टर लगा दिया या चेयरमैन लगा दिया, और उसके ऊपर चैलेंज हो गया अदालत में।
हम्म
और उसके बाद फिर अदालत ने ये फ़ैसला किया और सुप्रीम कोर्ट कि जी वो चेयरमैन जिनको बनाया था वो उनको निकाला जाए, वो डिज़र्व नहीं करते थे कासमी साहब, और उनसे पैसे भी वसूल किए जाए जो उन्होंने अपनी तनख्वाह वगैरह ली थी।
हम्म कासमी साहब, जी जी ऐसा ही है जी।
उसके बाद और भी नादरा और उसके भी चेयरमैन पीपल्स पार्टी के ज़माने में उनको भी अदालत ने कहा कि आप निकलें यहाँ से।
हम्म
तो अदालत अदालतों ने ये फैसले करने शुरू कर दिए प्राइम मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट्स के ऊपर।
हम्म
उसके साथ बड़ी शर्मिंदगी होती थी। अब प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर रहा है, उसका हक है, और अदालत कह रही है नहीं ये बंदा ठीक नहीं है, ये क्वालिफाइड नहीं है, रूल्स नहीं फॉलो किया आपने, ये नहीं किया, वो नहीं किया।
हम्म हम्म हम्म
तो मेरा ख्याल है बात वहाँ से शुरू हुई कि जी ये ये जो डिस्क्रेशनरी पावर है प्राइम मिनिस्टर का, उसको चैलेंज किया जा रहा है। उसके साथ एक और साकिब निसार साहब ने ड्रामा कर दिया कि मिनिस्टर जो है वो खुद फैसला नहीं कर सकता, काबीना कर सकती है। Prime Minister is head of the cabinet, Prime Minister काबीना के बगैर, अप्रूवल के बगैर कोई चीज़, कोई फैसला नहीं कर सकता।
hmm ठीक है।
तो हर प्राइम मिनिस्टर का फैसला के पीछे काबीना की अप्रूवल होनी चाहिए और मिनट्स के अंदर रिकॉर्ड होना चाहिए।
हम्म हम्म
इसका ये मतलब था कि हर रोज़ कैबिनेट मीटिंग होगी, कोई भी फैसला आप प्राइम मिनिस्टर ने करना है तो वो कैबिनेट मीटिंग में होगा। हालांकि नवाज शरीफ साहब के ज़माने में और उससे पहले भी ऐसे नहीं होता था, कैबिनेट मीटिंग तो हफ्ते में एक दफ़ा या दो हफ्ते में एक दफ़ा होती थी।
हाँ जी।
imran khan साहब ने फिर ये सारा सिलसिला शुरू किया।
हम्म
दो चीज़ें, एक ये कि हर रोज़ ही कैबिनेट मीटिंग होती थी, सारे ही फैसले वहीं होते थे। वो और बात है, खान साहब अपना जो चाहते थे वो जाता था हाँ, मतलब हर दूसरे तीसरे दिन कैबिना बैठी होती थी।
हर हफ्ते मंगल बुध को जी। हम्म
और उसके बाद जो और कोई इश्यूज होते थे जो कि हफ्ते के दौरान जो आते थे, उनको सर्कुलर रेजोल्यूशन के ज़रिए समरी सर्कुलर ईमेल चली जाती थी और कहा जाता था कि जी चौबीस घंटे के अंदर अंदर इसको ओके करें और अप्रूवल, वो अप्रूवल जो है सारे बटन दबाते थे, अप्रूवल आ जाती थी।
समरी भेज दी जाती थी और सर्कुलर समरी के ज़रिए जी। हम्म अप्रूवल दे दी जाती थी
कोई पढ़ता नहीं था, कोई ना उसके अंदर कोई ब्रीफ होती थी, कुछ नहीं। ये फैसला हुआ है, प्राइम मिनिस्टर ये फैसला करना चाह रहे हैं, कैबिना इसकी अप्रूवल दे दें ठा करके।
जी।
यहाँ तक कि कुछ फाइल्स भी नहीं दिखाई गई, वो भी आजकल एक इशू बना हुआ है कि जो पैसे लंदन से वापस आए हैं ब्रिटिश क्राइम एजेंसी के, और खान साहब ने वो फाइल ही नहीं, शहजाद अकबर साहब ने फाइल ही नहीं दिखाई, और अभी शीरी मज़ारी साहब की बात आई है, हमसे अप्रूवल ले ली, हमसे दिखाया तक नहीं किसकी अप्रूवल ली जा रही है, वो पैसे आए कहाँ गए, ये हुआ वो हुआ।
जी। जी। हम्म
तो एनीवे, तो ये बैकग्राउंड है। मगर अस हकीकत ये है कि कि ये फिर सोचा यही कि यार अगर ऐसी बात है कि हर चीज़ ही जो है वो चैलेंज हो जाती है, या जिसको चाहे उठ के वो पिटिशन कर देता है और अदालतें जिसका दिल चाहे जो मर्ज़ी कर ले, तो ये हम तो आई बी की एक रिपोर्ट लेते हैं हर एक से, और ये हस हस्ब मामूल आई बी का काम ही है कि जिस बंदे को अपने अपॉइंट करना है या कुछ करना है तो आई बी से एक पूछ लिया जाता है एक हस्ब मामूल कि जी फलाने की अपॉइंटमेंट होने जा रही है तो इसके ऊपर एक रिपोर्ट दे दें।
हम्म हम्म
और I B ninety percent of the time, ninety percent अगर प्राइम मिनिस्टर ने आयशा को सिलेक्ट किया है या सेठी को सिलेक्ट किया है तो आई बी ये नहीं कहेगी कि सेठी ठीक नहीं है, मैंने प्राइम मिनिस्टर घर और ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ हैं, ठीक है ना।
ओके
और सियासतदानों के बहुत से रीजंस होते हैं, ये तो नहीं सिर्फ competence is not the only reason, और भी तो सियासी भी तो मेक ब्रेक वादे ये वो, this is what cabinet is all about.
yes.
आपका ख्याल है कैबिनेट के अंदर सिर्फ टेक्नोक्रेट्स बैठे हुए हैं? आपका ख्याल है जो जो कॉमर्स मिनिस्टर बन रहा है, आपका ख्याल है आपका ख्याल है उससे कोई बेहतर common common minister commerce minister नहीं है पाकिस्तान के अंदर?
हम्म कॉमर्स मिनिस्टर,
मगर वो मजबूरी है ना, देर एम एन ए हैं, उनको लेना है, it's part of the constitution.
सियासी वाबस्तगी, हम्म
हाँ, और फिर ये अलायंसेस बनाने हैं लोगों को, ये तो ये तो ये मजबूरियाँ होती हैं सियासत की।
ज़ाहिर है अपनी मजबूरियाँ हैं।
तो इसलिए आई बी यूज टू, मगर होता ये था कि ये जब सुप्रीम कोर्ट ने जब से चैलेंज करना शुरू कर दिया तो फिर उन्होंने यही सोचा होगा कि ये सारा वक्त आई बी तो हमें करती है मगर इसकी कोई हैसियत नहीं है, because हम अपॉइंट करते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म
मगर अगर हम इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है मिलिट्री की, जिनकी आज़ादी है, हाँ वो हम डी जी को अपॉइंट करते हैं, मगर अब तो वो भी शायद हम नहीं करते, वो तो जो कहते हैं हम कर देते हैं।
रिकमेंडेशंस के बाद। हम्म जी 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 यस सर।
हाँ, वो जो भी कहते हैं, वो जी एच क्यू कहता है इसको लगा दो, लगा देते हैं, वो भी हाथ से गया।
हाँ
नवाज शरीफ साहब ने एक ज़माने में किया था ना, एक डी एक डी जी लगाया था जनरल जावेद नासिर, जो कि डिज़ास्टर था। आ, तो मोहतरमा मोहतरमा ने भी कोशिश की थी जनरल कल्लू को लगाने की, वो उड़ा के रख दिया ऐसा ही नहीं, जाओ जाओ जाओ।
<laughs>
अच्छा, तो तो अब उन्होंने कहा यार ये जो वो तो करते ही हैं।
अब एक बार फिर वैसा ही हुआ कुछ। जी।
अच्छा, अगर आप किसी को लगा दें और I S I को पसंद ना आए ये बात, उन्होंने तो अपनी इंक्वायरी की हुई है, उनको तो पता है कि ये बंदा जो है उनके लिहाज से ये बंदा ठीक नहीं है, या बंदा फ़ौज के ख़िलाफ़ है, या ये बंदा नेशनल इंटरेस्ट में ठीक नहीं है, या इसका किरदार ठीक नहीं है।
हाँ हाँ। Then हम्म।
आप कोई भी फाइल देख लें, क्योंकि मैं अब थोड़ी अरसे के लिए रहा हूँ ना कुछ ऐसी जगह पे जहाँ हमें कुछ नज़र आता था कि क्या लिखत लिखा हुआ आता है लोगों के बारे में, तो क्योंकि हर रोज़ एक समरी आती है to the Prime Minister's principal secretary of the day's upgrade, वो खबरें, कमेंट्री I S I की ब्रीफ आती है, वो हर रोज़ प्राइम मिनिस्टर के पास जाती है।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। Okay. Okay. अच्छा। अच्छा।
तो वो प्राइम वो कॉन्फिडेंशियल होती है, ठीक है, वो सिर्फ प्रिंसिपल सेक्रेटरी देखता है और वो आगे प्राइम मिनिस्टर को देता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
प्राइम मिनिस्टर उसको सीक्रेट रखता है। मगर कुछ प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपने जो चहेते होते हैं उनके साथ डिस्कस कर लेते हैं कि यार वो एजेंसियाँ हैं कह रही हैं नहीं, तो उन्होंने आ गई रिपोर्ट रिपोर्ट आ गई <laughs> एजेंसियाँ कह रही।
हम्म।
तो वो <clears throat> कभी कभी वो हम जैसे लोग जब वो काबीना में थे फेडरल गवर्नमेंट में, तो मलिक मेराज खालिद साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो उनका कमरा और मेरा कमरा साथ साथ था, उन्होंने मुझे अपने करीब रखा हुआ था ज़रा सियासी गपशप के लिए। तो वो फिर तो, तो जब वो होता था तो मुझे भी पता लगता था कि रिपोर्ट में क्या आया क्या नहीं आया।
अच्छा। क्या अंदाज़ है।
हालांकि वो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में वो हम बता नहीं सकते क्या सुना क्या नहीं सुना, मगर बहस में पता चल जाता ना कि यार वो, वो एजेंसियाँ कह रही हैं नहीं, या वो कहते हैं ये हो जाएगा, ये वो कहते हैं ठीक है।
राइट। तो वो फैक्चुअल होती थी? अच्छा। सेठी साहब, वो अनबायस्ड रिपोर्ट्स होती थी?
अच्छा, अब बायस और अनबायस जो है ना, ये ना आप कुछ नहीं कह सकते। देखिए, आई बी की रिपोर्ट में ये नहीं लिखा होगा कि आप की पर्सनल लाइफ जो है वो ज़्यादा उसके ऊपर एम्फेसिस नहीं होगा, और जो आपका कॉम्पिटेंस है, क्योंकि वो भी ब्यूरोक्रेट है ना आई बी वाले भी, वो भी तो वही ब्यूरोक्रेसी से हैं जिनके बारे में वो रिपोर्ट्स reports लिखते हैं, तो वो फिर उस किस्म की रिपोर्ट नहीं देते किसी के खिलाफ भी, Unless कोई और कोई सीरियस इश्यू हो जिसकी वो बात, फिर भी वो ज़रूरी नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर उसकी बात सुने।
ओके। जी। True that, true that. Okay. हम्म हम्म
मगर जब आई बी I S I जब कोई रिपोर्ट देगी ना आ, किसी के खिलाफ, तो प्राइम मिनिस्टर को दस दफ़ा सोचना पड़ेगा कि अब मैं क्या करूं।
हम्म। अच्छा, अब अब ये लागू है।
अब ये नहीं, अब ये इनफॉर्मली ये लागू हो गया है। अब पूछे क्या होगा आयशा, मैं बता देता हूँ क्या होगा।
क्या होगा ये आने वाली अपॉइंटमेंट्स क्या होगा?
shehbaz sharif साहब कोई ऐसी अपॉइंटमेंट नहीं करना चाहते जिसमें जी एच क्यू में एतराज़ है। वो अगर कह देना कि ये नहीं करना तो shehbaz sharif साहब वो नहीं करेंगे काम।
हम्म हम्म हम्म
अगर कल को फिर imran khan जो कि जिस किस्म के मूड में है वो, अब तो वो बात नहीं सुनता ना, वो कहता मेरी बात होगी, और वो पीछे नहीं हट रहा, पीछे नहीं हट रहा वो।
जाहिर है, नो डाउट। पीछे बैक पे भी तो है ना उनके लोग सेठी साहब।
तो अब क्या होगा अगर imran khan जैसा प्राइम मिनिस्टर फिर आ जाता है, imran khan नहीं कोई और आ जाता है, shehbaz sharif नहीं होता कोई और होता है, वो कहता है नहीं ऐसे नहीं ऐसे कर लेते हैं, najam sethi को लगाना ही हमने, ठीक।
हाँ हाँ, क्या होगा then? जी। हम्म हम्म
तो ऐसा कहती है नहीं najam sethi की तो फाइल इतनी मोटी है हमारे पास, उसमें तो तस्वीरें ऐसी लगी हुई हैं कि पता नहीं क्या क्या है उसके अंदर।
सेठी साहब ये बात ना करें, हेडलाइन बन जाएगी।
नहीं नहीं वो नहीं, तो वो फिर मैं मिसाल दे रहा हूँ, तो अपना अच्छा होता है ना, अपने ऊपर ही सारा कोई बोझ ले लेना, तुम्हारे ऊपर तो नहीं मैंने डालना ना।
<laughs> मिसाल दे रहे हैं आप। जी बिल्कुल ऐसे मिसाल के तौर पर।
हाँ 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 तो मैंने अपने ऊपर बोझ ले लिया, तो फिर वो रिपोर्ट जाएगी कि जी यार सेठी तो बड़ा नंबर दो आदमी है, सेठी तो गड़बड़ है करता है, सेठी वो गड़बड़ करता है, सेठी है गड़बड़ करता है, तो ये जड़ा ना इन्हों तुसी ना करो।
नहीं नहीं नहीं, thank you thank you sir, thank you. Wisdom this is. अच्छा।
फिर क्या होगा, अब कोई ऐसा प्राइम मिनिस्टर आता है, कहता है नहीं नहीं मैंने तो वादा किया हुआ है सेठी से, सेठी तो मेरा असासा है, ठीक, मैंने तो लगाना है इसको, ਐਦੀ ਵੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਿਆ, कि आपने ये लिख के भेज दिया कि इल्ज़ाम है ना, ये तो इल्ज़ाम तो हमारे ऊपर भी है हर किस्म के, तो ये इल्ज़ाम के ऊपर तो काम नहीं चलता।
हम्म हम्म हाँ, यस
एविडेंस क्या है, एविडेंस दें मुझे।
जी।
एविडेंस कम ही होती है, इल्ज़ाम होते हैं। It is reported that, it is alleged that, some people allege is corruption, some people allege इसने उस वक्त ये घपला किया था, मगर एलिगेशन ही होती है, क्योंकि हर बंदे के बारे में इतनी लंबी चौड़ी इन्वेस्टिगेशंस नहीं होती।
राइट।
ये हवालदार और इस किस्म के लोग आते हैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए, और वो आके अपनी लोकल रिपोर्ट्स यहाँ से, लोकल जो स्टेशन कमांडर होता है उसके नीचे पूरा एक डिवीज़न होती है हर जगह पे, वो फिर हर बंदे की फ़ाइल रखते हैं और वो फिर फाइलें भेजते रहते हैं ऊपर।
हम्म जी ठीक है।
और बहुत सी इंक्वायरीज भी आती हैं I S I से कि फ़लाने बंदे की इंक्वायरी करें, ये करें, वो करें, फिर लोकल्स वो करते हैं। और मैं आपको बताऊँ, सबसे पहली इंक्वायरी इनकी ये होती है कि ये एस एच ओ के पास पहुँच जाते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हर बंदे के बारे में जो क्रिमिनल वाले हैं वो पुलिस के पास होती है, तो वो पुलिस से लेनी पड़ती है।
हम्म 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 okay
I S I तो बड़े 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 लोगों के पीछे देखते हैं ना, ये हर बंदा के पीछे तो I S I नहीं जाती, मगर वो छोटे छोटे अपने इंस्पेक्टर्स होते हैं, वो चले जाते हैं इंक्वायरियाँ करने, ये वो करने।
ठीक है। हम्म जी
अच्छा, अब इससे क्या होगा, कल को आप एक अपॉइंट करते हैं किसी को, ठीक, I S I समझती है कि ये ठीक अपॉइंटमेंट नहीं है, क्या होगा, या तो प्राइम मिनिस्टर लगा देगा या प्राइम मिनिस्टर नहीं लगाएगा।
ठीक है। हम्म जी हम्म then क्या होगा? हम्म
अगर नहीं लगाया तो नो इश्यू, अगर लगा दिया इसके बावजूद कि I S I ने कहा मत लगाएं, तो क्या होगा, एक ए नो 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 एक पिटिशन चली जाएगी अदालत में, इस बंदे को जो लगाया गया है ये सही नहीं है।
then क्या होगा? और रिपोर्ट्स बनेंगी। <laughs> जी अच्छा अच्छा ठीक है। हम्म हम्म
अदालत कहेगी जी आओ जी आओ, गवर्नमेंट लाओ, रिकॉर्ड ले आओ इस बंदे का, और उसमें फिर अदालत ये भी कहेगी कि एजेंसियों को भी हम कहते हैं हमारा रिकॉर्ड दिखाएं, तो आप समझ रहे हैं, तो एजेंसी का रिकॉर्ड जो है फिर अदालत को मिल जाएगा और अदालत कहेगी नहीं लगा सकते आप आयशा को या najam sethi को, हमने सारी फाइलें देख ली।
हम्म जी बिल्कुल जी। अच्छा अच्छा।
तो एक ऑफिशियल रास्ता मिल जाता है उस बंदे की को रोकने के लिए।
हम्म अच्छा,
तो ये अब इस तरीके से किसी को रोकना होगा
ये रिपोर्ट जजेस की तैनाती में भी जाती है सेठी साहब?
नहीं ना, वो सिर्फ टेररिज्म की रिपोर्ट्स जाती है वेरियस जगह पे, मगर ये रिपोर्ट्स जाती
अच्छा ओके। हम्म अच्छा, ब्रेक पे जाने से पहले परवेज़ रशीद साहब का एतराज़ या मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमाओं का दबे छुपे लफ्ज़ों में, ढके छुपे लफ्ज़ों में ऐसा एतराज़, और उस पर पी टी I की जानिब से भी यही इकरार कि अच्छा नहीं है। आने वाले दिनों में इस नुक्ते पे ये जमातें इकट्ठी हो सकती हैं?
नहीं होती।
<laughs> मज़ीद अहम बातें एक ब्रेक के बाद।
Welcome back to the show. Show के आगाज़ में सेठी साहब आपने ये बात कही कि imran khan साहब अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहे, तो इसकी वजूहात हैं और उस पर हम बारहा बात कर चुके हैं। साबिका फ़ौजियों का एक ग्रुप है, रिटायर्ड फ़ौजियों का, उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और ये इत्तलात आ रही हैं कि उन्होंने ये बात कही है कि उनकी आ, इस गवर्नमेंट के चेंजेस चेंज के बाद जनरल बाजवा साहब से मुलाकात हुई, जिसमें उनके साथ ये वादा किया गया था कि नब्बे रोज़ के अंदर या नब्बे रोज़ के बाद इंतखाबात करवा दिए जाएंगे। तो उस जो वादा किया गया था किया गया था उसको पूरा किया जाए। उन्होंने एक डिमांड्स पे मबनी पेपर्स भी दिए हैं जर्नलिस्ट को, जिसमें वज़ीर दाखिला से फ़ौरन इस्तीफ़ा लिया जाए, उनको हटाया जाए और दीगर मुतालबात हैं। इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है इस सारे मंजरनामे में?
देखिए, इसमें तो बस चार पांच इश्यूज़ हैं, मैं एक एक करके बात करता हूँ।
जी।
देखिए, पहली बात है ये लोग कौन है, वेटरन्स एसोसिएशन।
हम्म
देखिए, जो भी रिटायर्ड अफसरों की जो एसोसिएशन हैं उनमें से एक ही है जिसको फ़ौज रिकग्नाइज़ करती है, हाँ, और वो ये नहीं है, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
ये जो वेटरन्स एसोसिएशन है इसको रिकग्निशन जी एच क्यू ने नहीं दी हुई, पहली बात।
ओके।
दूसरी बात ये, जो ऑर्गेनाइजेशन है रिटायर्ड सर्विसमैन की जिसको रिकग्निशन मिली हुई है, उनके उनके ऊपर पाबंदी है कि आप सियासी बातें नहीं करेंगे, आप पेंशन वेलफेयर की बातें करेंगे और उसी के लिए वो बनाई गई हैं।
हम्म ओके।
आप सियासी मदाखलत नहीं करेंगे। आप ज़ाती तौर पे अगर आप सियासत करना चाहते हैं, आप रिटायर्ड हैं, उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, आज सियासी जमात को ज्वाइन करें, मगर इस प्लेटफॉर्म से, रिटायर्ड सर्विसमैन के platform से आप नहीं कर सकते, सियासी बातें नहीं कर सकते, ये वेलफेयर की बातें हो सकती हैं।
हम्म हम्म Ex serviceman society. Okay, ठीक है, ओके।
इसीलिए आपको रिकग्नाइज़ किया, इसीलिए आपके लिए सहूलतें दी हैं हमने, पेंशन हैं, ये है, वो है, वगैरह वगैरह।
हम्म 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 हम्म
ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वेटरन्स, इसकी कोई रिकग्निशन नहीं है, पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि इसमें एक फैमिली है जो हावी है, वो फैमिली है जनरल अली कुली ख़ान की।
जी।
जनरल अली कुली ख़ान के बारे में जो चीज़ें हमें पता है, जो हकायक हैं, वो ये हैं कि ये डी जी एम आई भी रहे हैं और और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ भी रहे हैं नब्बे की दिहाई दिहाई में, जब मोहतरमा की हुकूमत थी यहाँ ninety three to ninety six, और उसके बाद भी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रहे एट तक।
हम्म हम्म ठीक है।
और <clears throat> जब जहांगीर करामत साहब चीफ ऑफ जनरल चीफ थे, आर्मी चीफ थे, नाइन्टी सिक्स में उनको अपॉइंट किया गया और नाइन्टी एट में नवाज शरीफ साहब ने उनको कहा कि आप रिज़ाइन करें, क्योंकि उन्होंने एक बयान दिया था, एक पेपर पढ़ा था जहां उन्होंने नेशनल डिफेंस कॉलेज में, उस वक्त यूनिवर्सिटी, जहां उन्होंने ये कहा था कि मेरा ख्याल क्वेटा में, स्टाफ कॉलेज में क्वेटा में बात कही थी कि जी एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल होनी चाहिए जिसमें ये जो मामले हैं, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं between forces and civilian government, उनके लिए वो, वो एक बनाई जाए।
हम्म ठीक है। हम्म हम्म अच्छा।
नवाज शरीफ साहब को ये बात पसंद नहीं आई, उन्होंने कहा जी आप रिज़ाइन करें, आप मदाखलत कर रहे हैं।
जी।
जहांगीर करामत साहब ने कहा मैं रिज़ाइन करता हूँ, घर आ गए।
हम्म हम्म
घर आए और उस वक्त Ali Quli Khan was chairman, was chief of general staff, C G S.
ji. हम्म।
ये और एक दो जर्नैल और उठ के इनके घर आ गए, आर्मी चीफ के घर आए, और उन्होंने कहा जी ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है कि एक आर्मी चीफ को इस तरीके से सैक कर दिया जाए, और आप क्यों ये रिज़ाइन कर रहे हैं और हम कू करने के लिए तैयार हैं।
अच्छा, रुखसत किया जाए। हम्म। ठीक है। अच्छा,
ये ये बात आम है, ये रिकॉर्ड पे नहीं है मगर ये रिपोर्टेड है, ये बातें हर जगह पे ये बातें पता है।
रिकॉर्ड पे है। ओके ओके जी।
इन्होंने ये कहा कि हम कू करने के लिए तैयार हैं, आप रिज़ाइन नहीं करेंगे, you lead us.
Okay,
तो जहांगीर करामत साहब ने कहा नो, ना मैं अपना रेजिग्नेशन वापस लूँगा, ना मैं आपको इजाज़त देता हूँ कि आप कू वो नहीं कोई करना।
ठीक है। हम्म हम्म
जनरल मुशर्रफ को वो अपॉइंट करने जा रहे हैं, उनका हक है, उनको करने दें। तो general Jahangir Karamat stood by the constitution and law और वो घर आ गए।
हम्म
मगर ये जो जर्नैल थे जिस लेड बाय जनरल अली कुली, ये नाराज़ हो गए, इन्होंने कहा नहीं हमें करने दें। इवेंचुअली जब जनरल करामत करामत ने कहा नो, तो फिर Ali Quli was the senior most, उनकी तवक्को थी कि उनको आर्मी चीफ बनाया जाएगा।
हम्म
तो उस वक्त जब उनको नहीं बनाया गया और मुशर्रफ को नवाज शरीफ ने बनाया, तो ये नाराज़ हो गए।
सीनियरिटी हम्म
और वो दिन है और आज का दिन है, ये इन्होंने माफ़ नहीं किया।
दिल में रखी बात।
इन्होंने फिर ये रेजिग्नेशन दे दी अपनी, क्योंकि उस ज़माने में उस वक्त तक, अब तो शायद नहीं है ऐसे, मगर उस वक्त तक ऐसे ही था कि जब किसी जर्नैल अगर एक एक आर्मी चीफ है और सीनियरिटी उसकी नंबर तीन है या चार है और उसको बना दिया जाता है चीफ, तो जो पहले तीन होते थे अगर वो आ, उनको नहीं बनाया जाता था या चेयरमैन जॉइंट चीफ नहीं बनाया जाता, तो वो अपने पेपर्स दे के रिज़ाइन करते और घर आ जाते थे अपनी फुल पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के साथ।
हम्म
ये एक ऑनरेबल चीज़ थी कि जूनियर को कर दिया, वो हक है, मगर हमारे लिए बायस इज़्ज़त यही है कि अब हम रिटायर करके घर जाएं, क्योंकि एक जूनियर को तो हम सर्व नहीं कर सकते ना।
जी। हम्म, ओके ओके, ठीक है।
इस जाहिर है कि अगर एक जूनियर बन जाता है चीफ और जो सीनियर है वो उनको जाके सलूट करता है तो प्रॉब्लम बन जाती है ना।
हम्म हम्म
ये सलूट तो it is always junior to senior, ठीक है ना।
ऑब्वियसली। हम्म
तो ये प्रॉब्लम बन जाती थी, तो लोग कहते थे हम घर जा रहे हैं।
जी।
अब अली कुली खान साहब की सारी फैमिली जो है वो पी टी I में।
अच्छा।
अली कुली खान अली कुली खान साहब के जो साहिबजादे हैं कैप्टन रिटायर्ड खालिद कुली, वो पी टी I के सदर्न साउथ में उसके डिप्टी सेक्रेटरी हैं, अहदेदार हैं।
हम्म अच्छा।
गौहर अयूब अयूब खान साहब जो कि प्राइम फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं नवाज शरीफ की हुकूमत में,
हम्म हम्म
अली कुली साहब की हमशीरा जो है उनकी वो वहाँ भी आई हुई भी है। इसका ये मतलब है उमर जो है, उमर अयूब जो है ये इनका नेफ्यू है, भांजा है।
जी, ब्रदर इन लॉ। हम्म हम्म
इसी तरीके के साथ एक और इनका बेटा है जो कि पी टी I में है, सन इन लॉ है, वो पी टी I में है।
हम्म हम्म
और फिर इनके साथ एक साहब हैं जनरल यासीन मलिक, वो भी सी पैक में रहे हैं, सारे कॉन्ट्रैक्ट्स लेते रहे हैं। जब वो उनको भी फ़ारग कर दिया गया तो उनके भी शायद इश्यूज़ होंगे।
ठीक है। लेकिन सेठी साहब, प्रोग्राम ख़त्म करने से पहले अगर ये रिकॉग्नाइज नहीं है जी एच क्यू की जानिब से, तो किस मुलाकात का हवाला दे रहे हैं, वो मुलाकात क्यों हुई होगी?
अच्छा, अब मुझे नहीं पता कि इनके साथ मुलाकात हुई है या नहीं हुई, या वो मुलाकात सिर्फ तीन चार लोगों की हुई या कि पूरे ग्रुप की हुई है, मुझे नहीं पता।
जी ठीक है।
और मेरा ख्याल है ये भी शायद कंफर्म नहीं है।
हम्म
कंफर्म क्या बात है, वो उसकी वजह से ये सारी अहमियत मिल रही है इसको। वो ये है कि जो बाकी सर्विस रिटायर्ड है उनको जनरल बाजवा जब ये फैसले हुए न्यूट्रलिटी के, तो कुछ बेचैनी थी लोगों में, स्पेशली फिर जनरल बाजवा ने उनको जाके समझाया कि देखिए ये मजबूरियां थी, हम किसी के ख़िलाफ़ नहीं हैं, हम जेन्युइनली न्यूट्रल होना चाहते हैं।
हम्म हम्म जी। वो आके मिले थे और सवाल जवाब का सेशन। जी। हम्म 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 ठीक है।
imran khan ने बड़ी हमारी डिस्क्रेडिटिंग की है, he is not fit.
हम्म हम्म ठीक है।
वो सारी बात जाके उनको समझाई और बड़े प्यार से समझाई, और यहाँ तक ये कहा, ये हमें इसलिए पता चला, ये रिपोर्टिंग इसकी नहीं हुई, मगर इसमें व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर जो लोग जिन लोगों ने अटेंड किया था उन्होंने फिर अपने ब्रीफ्स बना के व्हाट्सएप ग्रुप से भेजे जो हमारे तक भी आए हैं।
हम्म यस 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 शेयर किया, ठीक है।
और वो जब आप कंपेयर करते हैं, तीन चार आए हैं ऐसे कि जी, तो उसमें जनरल बाजवा ने कोई ऐसी बात नहीं कही जो गलत थी, सारी बातें उन्होंने हकीकत बताई।
हम्म हम्म
और यहाँ तक ये कहा कि अगर अब इलेक्शन जब होंगे हम बिल्कुल बिल्कुल कबूल करेंगे और कोई ऐसी बात नहीं है, imran khan को भी पूरा मौका मिलेगा जैसे बाकियों को मिलेगा।
जो आएगा वो हम कबूल करेंगे, नतीजा कबूल करेंगे। ठीक है ठीक है ठीक है,
तो उन्होंने बिल्कुल जिसे कहते हैं ना फैक्चुअल बात की और समझाया और लोग समझ गए।
ओके,
इसकी वजह से अब वो जो खान साहब कोशिश कर रहे थे दाना डालना और उकसाना लोगों को, वो बंद हो गया।
हाँ हाँ, हम्म ठीक है,
तो उन्होंने अपनी फ़ौज को यूनाइटेड रखा और समझाया कि मैं किसी के साथ नहीं हूँ, ना मैं किसी के ख़िलाफ़ हूँ। तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने तो एक कौमी फ़र्ज़ अदा किया, क्योंकि बात शुरू हो गई थी डिवीज़न डिवीज़न डिवीज़न, उनका कोई डिवीज़न नहीं है, मैं सब सवाल
ओके ओके, ठीक है। हम्म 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 ठीक है, लेने को उनके जवाब देने को तैयार हो, ठीक है ठीक है, एग्जैक्टली।
कि तैयार हूँ। और वो गए और उन्होंने दिया, एक जगह नहीं दो तीन जगह दिया। तो ये ज़रूरी नहीं होता कि आर्मी चीफ ये करे, मगर उन्होंने ये किया, तो you have to give him credit for that.
उसके बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद किया, ओके ओके, अप्रिशिएटेड।
तो ये न्यूट्रलिटी जो है वो अभी तक बरकरार रखे हुए हैं।
ठीक है ठीक है सेठी साहब, बहुत शुक्रिया आपके एनालिसिस का। वक्त ख़त्म हो गया है, बहुत से सवाल ज़हनों में मौजूद है, आने वाले प्रोग्राम से पूछेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।